हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के हिंदी के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे, जो 2024 के बोर्ड के एग्ज़ाम में 100 परसेंटेज ये प्रश्न आने वाले हैं। इन प्रश्नों को आप ध्यान से देखें और याद करने का प्रयास करें। फ्रेंड्स, आप एक नोट्स बना लें, जितने भी हिंदी के प्रश्न या गणित के प्रश्न करा रहे हैं उन सभी प्रश्नों को आप एक जगह लिखें और उसका बार बार रिवीजन करें। यही सब प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब करें, जिससे कोई भी वीडियो यदि हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका पहला नंबर का सवाल है कि अंधेरी नगरी किस विधा की रचना है। इस प्रकार से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। फ्रेंड्स, विधा से संबंधित हमेशा प्रश्न आते हैं। यहाँ पे पूछा है कि जो अंधेरी नगरी है यह किस विधा की रचना है। तो देखिए, आपका यह है कि यात्रा वृत्त है, नाटक है, उपन्यास है या कहानी है। तो फ्रेंड्स देखिए, जो अंधेरी नगरी है ये एक नाटक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। तो आप याद रखिएगा कि अंधेरी नगरी किस विधा की रचना है, तो एक नाटक है। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। अब चलिए फ्रेंड्स, अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये अगला नंबर का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, इसको आप जरूर याद रखिएगा। दूसरे नंबर का कि दीपदान एकांकी के लेखक का नाम क्या है। ठीक है, आपका ऑप्शन है डॉक्टर राम कुमार वर्मा है, उदय शंकर भट्ट हैं, जगदीश चंद्र माथुर हैं या जयशंकर प्रसाद हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, दीपदान आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है कि दीपदान एकांकी के लेखक का नाम क्या है। तो फ्रेंड्स दीपदान जो है डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने लिखा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला। फ्रेंड्स इसके साथ में याद रखिएगा कि जो दीपदान है क्या है आपका एकांकी है। ठीक है, दीपदान क्या है फ्रेंड्स आपका एकांकी, इसको भी साथ में याद रखिएगा। ठीक है, अब चलिए फ्रेंड्स आपके सामने अगला नंबर तीसरा नंबर का सवाल है कि भोर का तारा, ठीक है, भोर का तारा एकांकी के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद हैं, उदय शंकर भट्ट हैं, जगदीश चंद्र माथुर हैं या महादेवी वर्मा है। तो फ्रेंड्स देखिए, भोर का तारा जो एकांकी है इसके रचनाकार जो हैं जगदीश चंद्र माथुर हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा कि भोर का तारा किसने लिखा है, तो जगदीश चंद्र माथुर जी ने लिखा है। इस प्रश्न को याद रखिएगा। चलिए चौथे नंबर का सवाल को देखते हैं यहाँ पे आपका चौथा नंबर का सवाल है कि नए मेहमान एकांकी के रचनाकार हैं, ठीक है। यहाँ पे है जो नया मेहमान एकांकी है इसके रचनाकार कौन है? ऑप्शन है उदय शंकर भट्ट, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, जयशंकर प्रसाद या राम प्रसाद शर्मा। तो फ्रेंड्स नए मेहमान की एकांकी की जो रचनाकार है उदय शंकर भट्ट हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। इन प्रश्नों का आप लिखिएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर का सवाल है पांचवा नंबर का कि भारत दुर्दशा है, मतलब आपको बताना है कि जो भारत दुर्दशा है क्या है? कहानी है, नाटक है, एकांकी है या उपन्यास है? तो फ्रेंड जो भारत दुर्दशा है वो एक एकांकी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? ए वाला ऑप्शन आपका फ्रेंड्स क्या होगा? सही होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स छठवां नंबर का सवाल है आपका कि जो भोर का तारा है, ठीक है, एकांकी का प्रकाशन कब हुआ था, ठीक है। यहाँ पे बताना है कि जो भोर का तारा है एकांकी का प्रकाशन कब हुआ था? ऑप्शन 1938 में या 1937 में या 1950 में या 1945 में। फ्रेंड्स जो भोर का तारा है फ्रेंड्स आपका 1937 में प्रकाशित हुआ। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? 1937। फ्रेंड्स अभी आपको ये प्रश्न कराए हैं कि भोर का तारा एकांकी का जो रचनाकार कौन है? तो फ्रेंड्स इसके रचनाकार आपको बताए हैं कि जगदीश चंद्र माथुर है, इसको याद रखिएगा। भोर का तारा का रचनाकार कौन है? तो जगदीश चंद्र माथुर जी हैं। और इसका प्रकाशन कब हुआ था? 1937 में हुआ था, ठीक है। चलिए सातवां नंबर का सवाल देखते हैं। यहाँ पे है स्त्री का हृदय एकांकी के रचयिता का नाम है। ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद जी हैं या उदय शंकर भट्ट हैं या महादेवी वर्मा हैं या रामविलास शर्मा है। तो फ्रेंड्स देखिए जो स्त्री का हृदय एकांकी के जो रचयिता हैं वो वो है आपके उदय शंकर भट्ट। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आठवां नंबर का सवाल है कि नदी प्यासी एकांकी के रचयिता हैं। ऑप्शन है धर्मवीर भारती, भुवनेश्वर, महादेवी वर्मा, विष्णु प्रभाकर। तो फ्रेंड्स देखिए जो नदी प्यासी है एकांकी के जो रचयिता हैं धर्मवीर भारती हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका होगा ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है आपका अंधकार और प्रकाश एकांकी के रचनाकार हैं, यानी अंधकार और प्रकाश जो है इसके रचयिता कौन है? ऑप्शन है भुवनेश्वर हैं, उदय शंकर भट्ट हैं, जयशंकर प्रसाद हैं या विष्णु प्रभाकर हैं। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा जो अंधकार और प्रकाश है ये उदय शंकर भट्ट द्वारा लिखी गई है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? उदय शंकर भट्ट। और फ्रेंड्स साथ में याद रखिएगा कि अंधकार और प्रकाश है क्या, तो एक एकांकी है। क्या है आपका? एकांकी है। साथ में इसको भी याद रखिएगा, ठीक है।
आपका अगला नंबर का सवाल है दसवां नंबर का, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा कि क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है। ठीक है, ये एक आत्मकथा है, कहानी है, नाटक है या एकांकी है। तो फ्रेंड्स देखिए, क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है, तो ये एक आत्मकथा है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। क्या भूलूं क्या याद करूं, ये आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है, इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा कि क्या भूलूं क्या याद करूं, ये एक आत्मकथा है। ठीक है, अगला नंबर का सवाल भी आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। कलम का सिपाही किस साहित्य की जीवनी है? आपको बताना है कि जो कलम का सिपाही है किस साहित्य की जीवनी बताना है। आपको बताना है कि जयशंकर प्रसाद जी की जीवनी है, राम वृक्ष बेनीपुरी की है, महादेवी वर्मा की है या मुंशी प्रेमचंद्र की है। तो फ्रेंड जो कलम का सिपाही है वो मुंशी प्रेमचंद्र की जीवनी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इस प्रश्न को आप साथ में याद रखिएगा। अगला सवाल आपका है कि प्रेमचंद्र अपने घर में किस विधा की रचना है? आपको बताना है कि जो प्रेमचंद्र अपने घर में लिखा गया है वो किस विधा की रचना है? कहानी है, नाटक है, उपन्यास है या जीवनी है? तो फ्रेंड्स ये क्या है, एक जीवनी है। ठीक है, आपको ये प्रश्न याद करना है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला सवाल तेरहवां नंबर का है कि अतीत के चलचित्र के लेखक का नाम है। यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, अतीत के चलचित्र के लेखक का नाम है। ऑप्शन है महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, उपेंद्रनाथ या प्रेमचंद्र। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा जो अतीत के चलचित्र के लेखक का नाम है वो है महादेवी वर्मा जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला होगा। ठीक है, अगला सवाल है फ्रेंड्स कि डायरी विधा की रचना है। ये एक दैनिक है, अशोक के फूल हैं, आवारा मसीहा है या कंकाल है। तो फ्रेंड डायरी जो है एक दैनिक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा कि डायरी विधा की रचना है तो दैनिक है। क्या है, दैनिक। आपका पंद्रहवां नंबर का सवाल है कि दक्षिण भारत की झलक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, इसको आप साथ में याद रखिएगा कि दक्षिण भारत की झलक किस विधा की रचना है। ऑप्शन है डायरी एक है या नाटक है या एकांकी है या यात्रा साहित्य है। तो फ्रेंड देखिए दक्षिण भारत की झलक यह एक यात्रा साहित्य है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि दक्षिण भारत की झलक क्या है आपका, तो यात्रा साहित्य है। ठीक है, चलिए अगले नंबर का सोलहवां नंबर का सवाल देखते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, ये भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं। फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न करा रहे हैं वो सभी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें से भी आपका जो प्रश्न कई बार रिपीट हो चुका है उसको भी आपको साथ में बताते चल रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए इन सभी प्रश्नों का आप एक जगह नोट जरूर कीजिए। ठीक है, देखिए सोलहवां नंबर का है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचना है अशोक के फूल, चिंतामणि, गोदान या हार की जीत। तो फ्रेंड्स देखिए आचार्य रामचंद्र को जो शुक्ल की रचना है वो एक क्या है? चिंतामणि है। कौन है? चिंतामणि। ठीक है, अगला नंबर का सवाल आपका है, देखिए यहाँ पर सत्रहवां नंबर का कि पथ के साथी के रचयिता हैं। ऑप्शन है प्रेमचंद्र, धर्मवीर भारती, महादेवी वर्मा, श्याम सुंदर। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला, कि पथ के साथी के रचयिता जो है महादेवी वर्मा जी हैं। ठीक है, अगला नंबर का सवाल अठारहवां नंबर का कि पैरों में पंख बांध कर, ठीक है, देखिए ये क्या है आपका कि पैरों में पंख बांध कर किसी विधा की रचना है, ये आपका है, इसको बताना है कि पैरों में पंख बांध कर किस विधा की रचना है। ऑप्शन है एक रेखा चित्र है, यात्रा वृत्त है, आत्मकथा या संस्मरण है। तो फ्रेंड्स ये क्या है आपका? एक संस्मरण है कि पैरों में पंख बांध कर क्या है, ये एक संस्मरण है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल आपका है कि भारत की एकता, देखिए क्या है, जो भारत की एकता कृति के रचनाकार है, यानी जो भारत की एकता इसे किसने लिखा है? बालकृष्ण भट्ट जी ने लिखा है, वासुदेव शरण अग्रवाल जी ने लिखा है, धर्मवीर भारती ने लिखा है या हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। तो भारत की जो एकता है इसे वासुदेव शरण अग्रवाल जी ने लिखा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर का सवाल देखते हैं, बीसवां नंबर का कि पथ के साथी, देखिए ठीक है, पथ के साथी किसने लिखा है फ्रेंड्स? तो अभी आपको बताया है कि पथ के साथी महादेवी वर्मा जी ने लिखा है। अब बताना है आपको यहाँ प्रश्न का प्रश्न बताना है कि पथ के साथ किस विधा की रचना है। आपको बताना है एक नाटक है या रेखा चित्र है या यात्रा वृत्त या संस्मरण है। तो फ्रेंड्स जो पथ के साथी है यह एक संस्मरण है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हिंदी के 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी को कराए, इन सभी प्रश्नों का आप एक जगह लिखें। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।